नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है मार्सा क्रिकेट क्लब वर्सेस मसीदा वॉरियर्स के बीच, जो खेला जाएगा match E C S T ten Malta का। गाइस मेक श्योर करना आप अंत तक देखो, हम लोग दोनों ही टीम के बारे में डिटेल्स में ANALYSIS करेंगे। दूंगा मैं गाइस आपको हेड टू हेड जो रिसेंटली हुआ था, सितंबर मंथ में हुआ था, जो ये दोनों ही टीम सितंबर अक्टूबर में अक्टूबर में भी क्रिकेट खेल के आ रहे हैं। तो यार सभी मैचेस के मैं डिटेल्स में बताऊंगा एक एक प्लेयर के बारे में एंड uh, कौन से पोजीशन होगा, प्रोबेबल पोजीशन, बैटिंग ऑर्डर भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो वीडियो आप अंत तक देखना एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना एंड चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। हम लोग malta T10 कवर कर रहे हैं कवर कर रहे हैं guys women's national triangular T twenty. मैंने ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया फर्स्ट दो मैच, ये दोनों मैच का एंड बांग्लादेश टी ट्वेंटी जो कमाल का था हम लोग के लिए लास्ट वाला। तो यार वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड चाहो तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। आई होप जो लास्ट मैंने टीम दिया था आप लोग विन किया था, तो ये मैच अच्छा था बिकॉज शाहिदुल इस्लाम थे हमारे पास। हमारा वीसी था तमीम इकबाल, इवन अफीफ हुसैन को मैंने वीसी नहीं बनाया था एंड मैंने बोला था महमूदुल्लाह का जगह एक एक्स्ट्रा बॉलर ले लो इधर से ऑडियो में, तो होप आपने लिया होगा तो जीएल भी विन किया होगा। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन हो सकते हो, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे जाके fantasyduniya और डायरेक्ट लिंक मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा। कहाँ पे कमेंट सेक्शन में रहेगा हमारे चैनल का डायरेक्ट लिंक और आप सर्च कर सकते हो fantasyduniya टेलीग्राम पे भी जाके, ठीक है। तो आ, मैं चलता हूँ गाइस ANALYSIS सेक्शन में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके स्टार्ट करना। जे ग्रीमा शायद जनता इनको ले बट मैं नहीं लूंगा। जीरो एक लोअर ऑर्डर में दोनों टाइम गाइस ये ना वीक ही करते हैं बट लोअर ऑर्डर खेलते हैं, तो आई डोंट थिंक आपको इनको लेना चाहिए। एम उस्मान वीकी सेक्शन से बेटर प्लेयर ऑप्शन लगे, uh, तीन दो मैच में ओपन किया, एक में वन डाउन, आइडियल पोजीशन इनका ओपनर है, आई थिंक ओपन करेंगे, ठीक है। एन खन्ना शायद चांस ना मिले। जीशान खान आइडियली ओपनर है गाइस, उस्मान एंड जीशान दोनों ओपन करेंगे, ठीक है। इनका देखो हर मैच में बंदे ने ओपन किया, इवन स्कोर भी किया ऑलमोस्ट हर मैच में, तो ये मस्ट पिक होने वाले हैं आपका। सुमेर खान आप जरूर ले सकते हो, वन डाउन है गाइस, और देखो एक में टू डाउन, एक में वन डाउन, वन डाउन, फिर टू डाउन, तो आइडियली वन डाउन टू डाउन खेलेंगे। आई थिंक ये वन डाउन खेलेंगे, ठीक है। ये आ, बहुत कम टाइम होता है जब टू डाउन एंड नीचे खेलते हैं guys, ideally one down player है। खोसला शायद ना खेले, सुबेर अगर खेलते तो शायद टॉप फोर में खेलेंगे बट आई थिंक ये नहीं खेलेगा। ये तभी खेलेगा अगर गाइस ऊपर से जीशान और उस्मान से कोई एक मिस होगा तभी शायद जुबेर खेलेंगे, अदरवाइज जुबेर नहीं खेलेंगे। हाँ ये एच मुगल गाइस ये एक पिंच हिटर है, कहीं पे भी यूज़ किया जाता है। आई मीन अगर सात छः सात ओवर के बाद विकेट गिरेगा तो शायद ये बैटिंग करने आ जाएंगे, ठीक है। आइडियली बहुत हाई स्ट्राइक रेट से बैटिंग करते हैं, इंटरनेशनल प्लेयर है, बहुत सारे इंटरनेशनल मैचेस खेले हैं guys, middle order lower order batting करते हैं, बट इनका बॉलिंग का हैंड भी बहुत कमाल का है, बट नहीं मालूम गाइस ये बॉलिंग करेंगे या नहीं करेंगे। बहुत ज़्यादा हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, मैं श्योर नहीं बता पाऊंगा कि ये कितने विकेट्स लेंगे। ऐसा हो सकता है ये दो ओवर में चार विकेट ले जाए, ऐसा हो सकता है ये बॉलिंग ही ना आए, तो थोड़े hit and miss unorthodox type के प्लेयर है, बट मस्ट पिक है मेरे हिसाब से, बिकॉज अगर हिट हुआ तो बहुत बड़ा हिट हो जाएगा, याद रखना। एफ मुगल इनका ना अगर आप देखो बैटिंग से ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस था नहीं रिसेंटली गाइस, एक आधा मैच में ओपन भी किया था, बट बॉलिंग से दो विकेट दो विकेट फिर दो विकेट। आप ना इनको जरूर अपनी टीम में ट्राई करो अगर आपके पास वो कैपेबिलिटीज़ है लाइक फोर फाइव ऑलराउंडर्स लेने का, तब इनको आप मस्ट पिक हिसाब से चलो। एफ मुगल जो बॉलिंग से कमाल के फॉर्म में है, खास करके ये अगर देखोगे malta T10, इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो इन माल्टा में ज़्यादा टी टेन खेले नहीं गए थे तो इनको ना हैबिट नहीं है कि शुरू से शुरू से ही गाइस अटैकिंग खेलना। तो शायद विकेट लूज़ करे ओपोनेंट, खास करके फर्स्ट इनिंग बॉलिंग होगा तो मैं प्रेफर करूंगा एफ मुगल को अपनी टीम में रखना। जी तवीला I don't think कि आप सोचना है इनको लेने का। एन अख्तर को चाहो तो ले सकते हो, एक क्वालिटी बॉलर है, बट रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं। ये भी इंटरनेशनल मैचेस खेले गाइस, याद रखना, राइट, इंटरनेशनल मैचेस बहुत सारे खेले, तो हो सकता है ये अच्छे बॉलिंग कर जाए। रिसेंट मैचेस में देखो चार ओवर कंप्लीट करा, एक में दो विकेट था, अदर तीन मैच में ये विकेट लेस गया था, ठीक है। ऐसा ना I don't think आपको इनको लेना चाहिए, बैटिंग कर लेते कभी कभार। एंड गाइस शायद ये अपने दो ओवर कंप्लीट ना कराए, बिकॉज टी ट्वेंटी अलग बात था, वो कंपटीशन थोड़ा लो था, बट इधर आई थिंक इनको ज़्यादा बॉलिंग के चांसेस ना मिले। वसीम अब्बास इस टीम का मेन बॉलर है, मेरी टीम का ये मस्ट पिक है, बट फिलहाल जनता ने इनको शायद बारह तेरह परसेंट सिलेक्ट करके रखा। लास्ट तीन चार मैच में देखो तीन जीरो दो विकेट एंड दो विकेट, किफ़ायती बॉलिंग, इवन मेडन भी डाल रहे हैं, कमाल की प्लेयर है। एंड गाइस इनको ना हार्ड हिटिंग बैटिंग भी आता है, एक कमाल की चॉइस है, खास करके आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर से ट्राई करना एक आधा टीम में। F Masih and D Athwal, D Athwal थोड़े मुझे लगता है कि ये अगर खेलेंगे ना दो ओवर जरूर कराएगा, ठीक है। अब चाहो तो डिफरेंशियल ले सकते हो। एम एस डब्ल्यू का बात करता हूँ गाइस, मैं हेड टू हेड में बाद में आता हूँ, तो पहले हम लोग ANALYSIS कर लेते हैं, मतलब प्लेयर के पोजीशंस जान लेते हैं, कौन से प्लेयर कहाँ पे खेलेंगे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, एंड टेलीग्राम चैनल में नहीं हो तो यार टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाओ, नहीं हो तो मतलब, और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। यूट्यूब के वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट है, नोटिफिकेशन बेल दबाना मिस मत करना। सैमुअल जॉर्ज, तो जनता ने इनको लिया नहीं फिलहाल, मेरी टीम का ये एक मस्ट पिक है। रीज़न देखो हाँ, सिक्सटी थ्री, थर्टी फोर, अठारह, ग्यारह, ये जो दो टीम है ना, आई थिंक फर्स्ट जो दो मैच हुआ था उससे थोड़ा ज़्यादा आप क्वालिटी क्रिकेट देखोगे इस मैच में। मेरा एक्सपेक्टेशन है, मेरा है पर्सनली एक्सपेक्टेशन है, नहीं भी हो सकता है, बट ये सैमुअल जॉर्ज मेरे हिसाब से एक बेटर चॉइस है वीकी सेक्शन से। दो मैंने बोला उस्मान एंड जॉर्ज, बिकॉज दोनों ओपन करेंगे। एंड टी टेन में मैं प्रेफर करता हूँ गाइस टॉप ऑर्डर लेके चलो, मिडिल ऑर्डर का पता नहीं बैटिंग आएंगे नहीं आएंगे, कितना कर सकेंगे, पिच खुल जाएगा तो कितने स्कोर कर सकते हैं। एंड एक चीज़ याद रखना, स्पिनर्स जो है ना वो तंग कर रहा है इस मैच में, बट मुझे नहीं मालूम कौन से प्लेयर स्पिनर है, तो इसीलिए मैं मिडिल ऑर्डर में मैं एक्सपेक्ट करूँगा स्पिनर्स आएंगे प्ले गेम में, तो शुरू के जो बैट्समैन है उनको मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा लेना। आर नायर चाहो तो ले सकते हो, ये ना आप देखो वीकी सेक्शन में डाल के रखा है, बट ये ना बॉलिंग मुझे मिला दोनों मैच में, इवन बैटिंग ज़्यादा इनको मिला नहीं। टू थाउजेंड नाइनटीन याद करो, टू थाउजेंड नाइनटीन अगला साल, लास्ट वाला साल में इन्होंने हाईएस्ट रन गेटर था इस टीम का, बट इस साल इनका बैटिंग गाइस बहुत नीचे भेज दिया गया, तो I don't know ये क्या हो रहा है, बट हो सकता है ये फिर से बैटिंग करे, फिर से जग जाए, ये अपने फॉर्म में आ जाए, तो ये भी एक अच्छी चॉइस है। विकी सेक्शन में ही मुझे तीन से चार प्लेयर अच्छे अच्छे मिल गए, ठीक है। अखिल प्योस्टाइन मैं तो नहीं लूँगा, एक में वन डाउन एक में ओपन, बट दोनों में कंसिस्टेंटली जीरो। जी जॉर्ज अब जनता इनको लेंगे, बट मैं शायद एक आधा में ड्रॉप करने का रिस्क ले लूँ, बिकॉज देखो जीरो लोअर ऑर्डर, तेरह ओपन, एक वन डाउन, इन जो ये फिफ्टी वन मारा ना, ये डरना मत, ये ना एकदम वीक टीम के अगेंस्ट बनाया, बट ये ना ओपन भी कर सकते हैं, वन डाउन भी आ सकता है। जो रिस्क बना रहेगा आपको, अगर इनको ड्रॉप करना है तो सोच समझ के, जो रिस्क टेकर हो लाइक मी, रिस्क लवर हूँ मैं, तो यार थोड़ा तो रिस्क लूँगा। आर जयमाली सिक्सटीन टू डाउन, जे सेबेस्टियन पाँच lower order do not bat.
इनको भी मैं शायद ड्रॉप कर लूँ, इनको तो ड्रॉप करना ही है। टी थॉमस को आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको क्रेडिट सेव करना है, शायद आठ क्रेडिट में मिल जाए। देखो इन्होंने क्या किया, तीन मैच खेले, तीनों में एक में जीरो, एक में दस, एक में सत्रह, बट क्या किया इन्होंने तीनों मैच में ओपन एंड वन डाउन किया, तो हो सकता है ये ऐसा ओपनर खेल ले, अगर खेलते हैं तो। मुंडली का मुझे मिला नहीं, खेलते तो मैं दे दूंगा। दिवेश कुमार जनता ने भर भर के लिया, शायद इनको कैप्टन बना दे, बिकॉज नाम भी इनका थोड़ा कूल है ना दिवेश कुमार, बट आप कैप्टन मत बनाना, अपने टीम में रखना। चार पंद्रह एक, तीन उन्नीस जीरो, तीन उनतीस एक एक। बैटिंग से ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं तो आप क्या कर सकते हो यार, जीएल होगा या मिनी जीएल होगा या फोर मेंबर्स लीग होगा, जहाँ पे आपको डिफरेंट कुछ मतलब अलग सा करना पड़ता है, रिस्क लेना पड़ता है, तो इनको ड्रॉप कर देना। अदरवाइज आप लेके चलो स्मॉल लीग में। सलू थॉमस जो इंटरनेशनल प्लेयर है, बहुत अच्छी विकेट टेकिंग है, मतलब डर के मतलब आई डोंट थिंक इनको आपको मिस करना चाहिए। चार थ्री फोर वन, चार अठारह जीरो, चार बाईस जीरो, तीन विकेट। गाइस इनको बैटिंग आता है बट इनको बैटिंग बहुत नीचे भेजता है, तो इनको बैटिंग ये भूल गया होगा बहुत दिन से, बट हो सकता है ये बॉल बैटिंग करे, ऐसा हो सकता है ये दस बॉल में बीस तीस रन कर दे, ठीक है। एक अच्छे हार्ड हिटर बैट्समैन है and guys wicket taking option है, मस्ट पिक है, इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है गाइस। और डैनियल पॉल का एक ही मैच तीन बाईस जीरो, आई डोंट थिंक लोगे आप। सचिन में भी यार ड्रॉप कर सकते हो यार आप। बसील जॉय एक मस्ट पिक है। रीजन चार सोलह zero zero three nineteen zero, फिर तीन चौंतीस, ये ये ना अच्छे बॉलर है, ठीक है, बसील जॉय, इनको ट्राई करना। लास्ट ईयर के इस टीम का हाईएस्ट विकेट टेकर, ठीक से सुना ना आपने, लास्ट ईयर में ये इस टीम का हाईएस्ट विकेट टेकर था। मैं तो अपनी टीम में लूंगा बिकॉज ओवर भी कंप्लीट करा रहा है अपना। शिजिल जॉय एक अच्छे डिफरेंशियल चॉइस, चाहो तो ले सकते हो। टॉम थॉमस का मुझे मिला नहीं। मैनुअल एंटोनी का ये रिकॉर्ड है, बहुत खास है गाइस, बिकॉज चार ओवर अपने कंप्लीट करा रहा है, तो हो सकता है ये अपने ओवर दो ओवर भी कंप्लीट कराए एंड एक विकेट ले जाए। एंड ये आई थिंक स्पिनर होंगे बिकॉज ये शुरू में बॉलिंग एक मैच में भी नहीं किया, तो शुरू में बॉलिंग एक मैच में भी नहीं किया, आई मीन ये ना हो सकता है स्पिनर है एंड प्रेफर करता हूँ मैं ऐसे टी टेन मैचेस में स्पिनर्स को लेना। सेबिन जोसेफ बहुत खास मुझे लगे नहीं। तो अब आता हूँ मैं हेड टू हेड में, ठीक है। MAR MSW में जो हेड टू हेड हुआ था वहाँ पे guys M A R closely win किया था, आप देखो ध्यान से। जीशान में पच्चीस, उस्मान छत्तीस और मुगल का बत्तीस था। डब्ल्यू अब्बास का इस मैच में गाइस तीन विकेट थे, एफ मुगल का दो विकेट, एस आनंद का एक विकेट। तो मैंने सब कुछ लिख दिया है यहाँ पे, हाँ क्या क्या किसने किया हेड टू हेड में। और डिटेल्स में चाहिए तो मैं आपको एस एस डाल दूंगा, कहाँ पे मैं आपको एस एस डाल दूंगा गाइस अपने टेलीग्राम चैनल में इसका, ठीक है। कल मैच शुरू होने का एक घंटा आगे इस आ, मैच का मैं complete screen shots I mean S S तो मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाओ जल्दी से। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना एंड कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है मैं इधर से बोल देता हूँ। वीडियो थोड़ा मैं जल्दी बना रहा हूँ बिकॉज टाइम कम है, नेक्स्ट मैच का भी मुझे वीडियो बनाना है। तो ये मेरा फिलहाल टीम, जहाँ पे देखो सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन मैंने नहीं लिखा किसी को भी कौन होंगे safe captain vice captain, because मुझे ना इस मैच में सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन कोई लग ही नहीं रहा है। मुगल थोड़े हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है बट मुझे बनाना पड़ा, जनता शायद इनके साथ जाएंगे। थॉमस मुझे एटलीस्ट एक विकेट लेते हुए दिख रहे हैं, ऐसा हो सकता है ये विकेट लेस जाए, ये रन ही ना बनाए, तो इसीलिए मैं नहीं बता पाऊंगा कौन से प्लेयर सेफ है। बट आई थिंक ये दो बेटर ऑप्शन लगे मुझे कंपेयर टू दिवेश कुमार, जो बैटिंग तो शायद ज़्यादा पॉइंट ना दे आपको, बॉलिंग से शायद कुछ पॉइंट्स दे, एक विकेट मैक्सिमम, तो मैंने इनको नहीं बनाया कुछ भी, इन दोनों के साथ गया। उस्मान को मैंने लिया, जॉर्ज को लिया, दोनों ओपनर है गाइस, इन दोनों को भी आप as a captain vice captain try कर सकते हो। मुझे कंसिस्टेंट लगा, खास करके एस जॉर्ज बहुत कंसिस्टेंट प्लेयर है, ये भी अच्छे प्लेयर लगे मुझे, खास करके ये दोनों, ये तीनों मुझे कंसिस्टेंट प्लेयर लगे, तो तीन को मैं रखूँगा। इनको मैं शायद चेंज करूँ, इनको मैं शायद चेंज करूँ, फिलहाल रख लिया। डब्ल्यू बस एक अच्छे differential captain vice captain option, B Joy एक इकोनॉमिकल बॉलर, फिलहाल एस जोसेफ को लिया गाइस, एस जोसेफ का जगह आप किसी को भी ले सकते हो। एंड गाइस डी अथवाल शायद थोड़ा मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा है एस जोसेफ से, बट जनता ने फिलहाल सेबिन जोसेफ को लिया। बट आप अगर देखोगे डी अथवाल का रिकॉर्ड देखो, मैनुअल एंटोनी का रिकॉर्ड बहुत ही अच्छा है मुझे, आई थिंक मैं हो सकता है कि मैनुअल एंटोनी को लूँ, बट इनका साढ़े आठ क्रेडिट है तो मैंने इनको नहीं ले पाया। तो इन दोनों से आई थिंक डी अथवाल का रिकॉर्ड मुझे थोड़े ज़्यादा बेटर लगे, बिकॉज सेबिन का मुझे एक ही मैच का रिकॉर्ड्स मिला। एंड अगर आप देखते हो डी अथवाल के रिकॉर्ड्स कहाँ गया, दो मैच का, जहाँ पे एक में तीन एक में चार, तो आई थिंक डी अथवाल मुझे थोड़े ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव लगे, बेटर लगे, तो मैं शायद डी अथवाल के साथ जाऊँ। बट ये फाइनल टीम है नहीं मेरा, मैं फाइनल टीम में ट्राई करूँगा बेटर सेफ प्लेयर लेने का। आफ्टर टॉस फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दो, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you guys.